इस थाइद आजा रहे हैं, संधीब बै, संधीब बै ना ना एड़े आए नमस्कार राम राम जैसे वरा है भाई सारे भाईया ने गाउन लो आरी के अंदर ये एक दुर गटना हुई भाई अक्सिडेंट हुआ दिल्ली नमबर उन्डा सीटी गाड़ी है भाई और वो टकर मार कैसी दिरजवाहे में गिरपड़ी भाई नेर में और उसके अंदर कितने आदमी हैं कोण है और कहा के हैं कुछ भी पता नहीं लगा भाई गाउं कठा हो गया है और शाथ में पुलिस भी आगी अब इसके बाद पता लगागा भी इस गाड़ी के अंदर कोण है कैसा है और यह गटना सुब है कि पाज बज़े के असपास की है गाउं के कुछ युवक जब सुब है रेस मारने के लिए रनिंग के लिए दोड़ माने के लिए यहाँ पर आए ना स्टेडियम में तब यह कांड हुआ गाड़ी ने पुल की दिवार को तोड़ा और नैर में जंप ले गए शिद्धि अब तक उस भी पता नहीं कि इसके अंदर कितने आदमी है कैसे यह हुआ मोके पे पुलिस भी पहुँच चुकी है लेकिन गाड़ी के अंदर कितने आदमी कुछ भी पता नहीं भाई दिल्ली नमबर गाड़ी है पॉंडा सीटी पुराणी मोके पे पुलिस भी पहुच चुकी है अब देखो वही सुनाकत कैसे होगी क्या होगा कुछ में बता जा सकता अब बेल बांद के बार निकालने का प्रियास किया जा रहा है गाड़ी को किसके गरकाना सोया भाई किसी को कोई मालूम नहीं इसके अंदर कै आदमी है कितने आदमी है कौन है अभी तक कुछ भी पता नहीं है गाड़ी की किड़की खुली नहीं है, बंद की बंद है, गाड़ी के नैर में गिर जाने से पानी का बाहू भी तेज हो गया है, और देखते ही देखते काफी बीड़ भी जुट गई है, या आप देख सकते हो, ट्रैक्टर के दोरा भी इसको बाहर निकालने का प्रियास हो रहा है, भाई। ये एक काफी बड़ी दुर्गट नामानी जा रही है अगर दो है तीन है इसके अंदर तो सब के सब ही मारे गए तकरीबन क्योंकि खिड़की खुल नहीं रही है अभी तक दोनों खिड़कियां तकर लगने के बाद वीड़ने के बाद लोक हो गई है जिसकी बज़े से खिड़की नहीं खुलने की बज़े से भी दम गुटके जो इसके अंदर थे वो सारी सवारी मरने की आसन का अभी जितनी भी सवारी है सारी की सारी बाकि गाड़ी बार निकलने के बाद पता लगेगा अभी इसको बार निकलने का प्रियास हो रहा गाड़ी को बाई पाणी के बाहों के काणी है फुल की दूसरे छोर पर अड़ चुकी है यह गटना गावनोहारी की बाई, गावनोहारी जीला पानिपत की यह दुर गटना है, ओंडा सीटी गाड़ी है, दिल्ली नमबर बी एल थरी सी बी जीरो थरी सिक्स वन नमबर की गाड़ी है, भी पुरानी उंडा सीटी गाड़ी है, और कुछ भी पता नहीं कि कितने आदमी इसके अंदर है, कोण कोण है, कहां के हैं, कोई भी सनाकत नहीं हो पाई, क्योंकि गाव की गाड़ी नहीं है, यह गाव से बार की गाड़ी है अगा तो अग्याराम भाई सारे बाई याननमस्कार अब यह अभी तक कुछ भी मालूम नहीं है ना क्योंकि गाड़ी तो जो है पल्टी पल्टी खाचुकी गाड़ी और निकालने के प्रियास है भाई देखो ट्रेक्टर सरक तो गई लेकिल निकल नहीं पाई गाड़ी अभी तक नहीं निकल पाई यह ट्रेक्टर के दौरा बड़ी चैन बेल के दौरा खांचा गया इसको यह एक बड़ी दुरगटना मानी जाती सुमिद जी रोईत जी मुकेश जी यह गावलो अरीजिला पानीपत का एक दुरगटना का भई वो है लाईव आप देख सको भाई दुरगटना कभी भी किसी के साथ भी गट सकती है जीवन भी विदताओं से बरा हुआ भाई इंसान का कुछ भी मालूम नहीं है गर से निकलेगा वापिस आएगा की नहीं अभी इसराना पुलिस जो की गावलो हारी इसराना थाने के अंदर गदाता है वो इसराना पुलिस पहुँच चुकी है या भी लेकिन गाड़ी के अंदर जो भी इंसान कोई भी है तो उसके बचने के कोई व्यासार नहीं क्योंकि काफी समय हो चुगा दो डाई गंटे से भी जादा गाये समय हो चुगा है यह गाउन लो आरी का है रभी बाही लो आरी गाम में हो रहा है मेरे मेरे खुद के गाम में पहलवान यूप कम से कम पांच साड़े पांच बजे की गटना है कहीं गंटे हो गए हैं तो आदमी के बचने की तो चांस बिलकुल भी नहीं है किसका गर उजड़ा हवाया इस तक कुछ पता नहीं लाग्या है चलाने वाले दारूपी के चला रहे थे या कैसे हुआ कुछ भी पता नहीं है या तो कोई इंसान यूँ भी पता नहीं है किसके अंदर कितने आदमी है और किसके गर कादिवाबु जा है कुछ नहीं पता भाई किसी नहीं गाड़ी बार निकल लगी इसके अंदर आदमियों का पता लगगा उनकी जेब तो उनके आईड़ी या वगरा कुछ तब ही जाके ये पता लगगा कि भी कौन थे कहां से थे ये तो ये तो एक बात ताया है कि ये बात ताया है कि गाड़ी तो जो गाड़ी थी जस्वीर भाई गाणो आरी की बात है मेरे गाम की बात है हाँ बिन्टू जी गाणो आरी की बात है तड़ों को नहीं कर सकती है मुकेश जी गाउन लो आरी की बात था भाई गाउन लो आरी खुलवीर जी राम राम हाँ मेरे गाम की बात था भाई लो आरी जी ला पानी पात इसके तड़ों को निकल देगी इसके तड़ों को निकट देपरली इसमने निकट जीए है एक है का नी के बाउयर ना पान चार आप नोगए इसा बात मुझें में और अधाग है हुआ है हां कि अधन अधन बाई थे मिड्रावर वह जाएगे है यदि ओंडा सीटी गाड़ी है जी ओंडासीटी दिली नमबर इचे ती अधिती तूट गया तो नंबर तो दिली नमबर गाड़ी थी जी जी और अब तक कुछ भी पता निरोईत जी की बई कितने आदमी है कैसे है किसका गरू जड़ा है तो कुछ भी मालूम नी जब तक बार नहीं निकलती ना तब तक पूरा पता नहीं लग पाऊगा कि वहा क्या है यह कम से कम डाही तीन गंटे पहले की बात है तो जब राजिंदर जी हाजी राजिंदर जी